हलो फ्रेंट्स वेल्कम टो आई चैनल स्टडी फोर यू सो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका यूपी पुलीस कॉंस्टेबल का री एक्जाम होने वाला है 23 अगस्ट से 31 अगस्ट तक उसके लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्डेंट कोश्चन्स को जो है इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो जो भी कैनेट्स इस बार यूपी पुलीस कॉंस्टेबल का री एक्जाम देने वाले हैं मैं आपको 100% ये गारांटी देता हूँ कि आपके यूपी पुलीस कॉंस्टेबल के एक्जाम में यहां से प्रस्ट में जरूर पूछे जाएंगे तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखेगा और आपसे रिक्वेश्ट करता हूँ अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूपी पुलीस कॉंस्टेबल एक्जाम से रिलेटेड पलपल की अप्डेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिएगा और बगल में यह आपको एक बैलेकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा तो आप उसे भी जरूर प्रेश कर दिएगा तो चले वेडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखे खिलापत समीती की अस्थापना यह कब हुई थी तो यह बॉम्बे में हुआ था तो यह भी आपको याद रखना है और यदि एक्जाम में पूछा जाए दोस्तों की खिलापत कमीटी की पहले सम्मेलियन के अध्यस्ता जो यह किसके द्वारा किया गया था तो देखे खिलापत कमीटी के जो पहला सम्मेलियन हुआ था वो आपका 24 नॉमबर 1919 में हुआ था और इसकी जो अध्यस्ता है वो महात्मा गांधी ने की थी तो यह भी आपको याद रखना है और यह पहले कमीटी का जो सम्मेलियन ने यह कहां पर हुआ था तो यह न्यू डैली में हुआ था तो यह भी आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन आपका यहाँ पर है कि रेडियो एक्टिविटी की खोज जो है यह किस ने की थी तो देखे रेडियो एक्टिविटी की जो खोज है न यह हैंडरी बैक्वेरल के द्वारा किया गया था तो हैंडरी बैक्वेरल आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन आपका यह पर है कि वारेन हैस्टिंग बंगाल का प्रथम गवर्नर जेनरल जो यह कब बना था तो देखे अगर एक्जام में पोचा जाए कि बंगाल का प्रत्म गवर्नर जनरल कौन था तो वारेन हेस्टिंग आपका करेक्ट तैंसर हो जाएगा लेकिन、、me आपका ये पूचा गया है कि बंगाल का प्रत्म गवर्नर जनरल कब बना था तो ये 20 अक्टूबर 1773 को बना था तो 20 अक्टूबर 1773 आपका यहां पर करेक्ट टैंसर हो जाएगा बात कर ले वारेन हैस्टिंग का कारिकल कब से कब तक रहा था तो 1773 से लेकर जो है आठ फरवरी 1785 तक रहा था तो ये भी आपको याद रखना है और कभी-कभी एक्जाम म कफिर करेक्ट टैंसर हो जाएगा इनका जो कारिकल रहा था वो 1757 से लेकर जो है 1760 तक रहा था उसके बाद अगर पूचा जा कि भारत का पहला गवर्नर जेनरल कौन था तो वो विलियम बैंटिक था और इनका जो कारिकल रहा था वो 4 जुलाई 1888 से लेकर जो है 20 मार्च 1835 तो यह भी आपको याद रखना है अगर पूचा जा कि भारत का पहला वासरा है कौन था तो भारत का जो पहला वासरा है था यह आपका विसकॉंट कैनिंग था तो यह भी आपको याद रखना है और इनका जो कारिकल रहा था वो 1859 से लेकर जो 1862 तक रहा था तो यह भी next question आपका आपके कि antiseptic surgery का सुत्रपात जो यह किस ने किया था तो देखिए antiseptic surgery का जो सुत्रपात है ना यह जॉसिप Lister ने किया था तो जॉसिप Lister जो आपके यहाँ पर करेक्ट एंसर हो जाएगा next question आपके आपके दोस्तों कि 1498 में भारत की खोज किस ने की थी तो देखे 1490 में भारत की खोच जो है ये वासकोड डिगामा ने किया था तो वासकोड डिगामा आपका यहाँ पर क्रेक्ट एंसर हो जाएगा और मैं आपको बता दो दोस्तों कि वासकोड डिगामा एक ऐसा वैक्ति था जो कि पहला यूरोपिय जो कि समुद्री रास्ते से भारत पहुचा था तो ये भी आपको याद रखना है नेक्स कोशन आपका यहाँ पर कहां पर आयोजित हुए हैं तो देखे बिहार पूलिस में भी जो आपके छे करेंट अफेर से जो है कोशन पूछे जाएंगे इसलिए जो खेलो इंडिया यूद्गेम्स 2020 कहां पर आयो निडल जीता था तो परतम स Goodness पे महराश्ड रहा था सेकेंड पर तर्ड पे जो आपका डैली रहा था बातकर जो 2019 में यह कहां पर आयो जो जीत हुआ था खेलो ऑंडिया यूद्गेम्स तो यह महराश्ट में आयो जीत हुआ था तो यह भी आपको याद रखना है और प्रत हम रैंक पर हर्याना है और राज रहए था तो यह इंगको याद रखना है नएक्स्ट कुश्ण कोंपकाई अव दोस्थ के नेत्रसंबंदी यह एक डावि और विटामीन्डेरी कही होती है уж एक कमी से होती है तो विटामीन आ जोगा है तो रोग होते हैं या फिर जो आपको जिरोफ्थालमिया जिस आँखों में जो आपका सूजन हो जाता ना मतलब सूखा पड़ जाता है उसी को जो जिरोफ्थालमिया कहते हैं तो रताउंदी और जिरोफ्थालमिया जो है या आपका वीटामिन A की कमी से होता है तो ये भी आपको याद रखना बात कर लें विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है तो देखें विटामिन बी की कमी से जो आपका बेरी बेरी रोग होता है तो यह भी आपको याद रखना है विटामिन सी की कमी से जो क्या होता है तो असकरभी रोग होता है यह भी आपको याद रखना है विटामिन डी की कमी से क्या होता है तो रीकेट्स होता है ठीक है उसके बाद विटामीन ए की कमी से होता है तो यह सारे आपको याद रखना है क्योंकि कहीं से भी आपके प्रशन पूछे जा सकते हैं ऐक प्रशन प्रशन की की एकथ यहां कि से कटा जा सकता है तो किस दातो चाखोसे आसानी से कट जा सकता है तो यह सोडियम धातो को तो सोडियम आपके यहां पर करिक टैंसर हो जाएगा बात कर लिए sodium का पर्मानु करमान का अगर पूछा जाए कितना होता है तो 11 होता है इसका simbol क्या होता है sodium का तो any होता है और sodium का Latin name अगर पूछा जाए तो natrium होता है तो ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट कुशन आपका ऒए भारतिय समज़धान की अनुसूची साथ में जो है सिच्छा को किस सूची में सामिल किया गया है तो समूबर्ती सूची आपका यहां पर क्रेक्ट सैंसर हो जायागा देखे अब आपके मन में डाउट यह हो रहाओगे कि सातवी अनुसूची है क्या? तो मैं आपको बता दूँ कि यह जो सातवी अनुसूची है ना यह राज्य और संग के मद्य के अधिकारों को जो उलेखित करती है तो यह भी आपको याद रखना है कि सातवी अनुसूची जो किसको उलेखे करती है तो राज्य और संग के मद्य के अधिकारों को जो है उलेखे करती है और इसमें जो आपका तीन सूचिया आती है जो कि आपका एक तो संग सूची दूसरा आपका राज्य सूची तीसरा आपका समवर्ती सूची तो यह जो सिच्छा था ना वह आपक समवर्थी सूची सातवी अनुसूची में कौन सी सूचिया में आती है तो समवर्थी सूची आपके यहां पर करेक्ट एंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन आपके बर्दोली सत्यागरा का नैतरित हुआ है यह किस ने किया था तो देखें बार्दोली सत्यागरा का जो नैतरि में हुआ था तो ये भी आपको याद रखना है और ये जो बार्दोली सत्याग रहा था ना ये एक पर्मुक किसान अंदोलन था जिसका नेतितुर सरदार बलंभाई पटेल ने किया था और ये कहां से हुआ था तो गुजरात में हुआ था तो ये भी आपको याद रखना है देखे मेरा उदेश यह है कि अगर मैं आपको एक कोशन भी बता रहा हूँ ना तो उसके सारे फैक्ट आपको बता दू था कि आपको जो है एक प्रेस्ट में जो है सारे एंसर जो उसका पता चल जा है नेक्स्ट कोशन आपका यहां पर कि बाइस अक्टूबर 1764 को जो है कौन सा यूद हुआ था तो देखेंगे बाइस अक्टूबर 1764 को जो है ना यह बकसर का यूद लड़ा गया था तो बकसर का यूद आपका यहां पर करेक्ट टैंसर हो जाएगा या फिर कोशन आपसे घु India Company और आपके अवात बंगाल और मगल विरोद रखना तो यह बे आपको याद रखना है और इसमें एकौन विजर ही रहा था तो बकसर का यूद में जो यह ndia Company ऑख adviser के विजर ही रहते तो यह भी आपको याद transparent होता है तो आँका जो आपका cornea भाग होता है वो आपका transparent होता है तो cornea आपका यहाँ पर क्रिक टैंसर हो जाएगा जो कि आँका एक पारदर्सी हिसा है जिसे जो बाहर का प्रकास पढ़ता है तो यह भी आपको याद रखना है next question आपको हैं दोस्तों कि कि किसी की आँख में road कोसी का ज़्यादा होती है और कौन कोसी का कम होता है तो उसे क्या कहते हैं तो देखिए मतलब किसकी आँख में पूछा गया है तो देखिए उल्लू की आँख में जो आपका road कोसी का ज़्यादा होती है और कौन कोसी का जो वो कम होता है तो उल्लू जो आपका यहाँ पर पस्पस्ट दिखाई देता है दिन के अलावा ठीक है तो उल्लू फिर आपका करेक्ट टैंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है आपके दोस्तों की भारतिय सम्विदान की आठवी अनुसूची यह जो किस से संबंदित है तो देखे भारतिय सम्विदान की जो आठवी हो जाएगा नेक्स्ट कोशन की भारतिय सम्विदान की प्रस्तावना में जो है समाजवादी सब्द कब जोड़ा गया था तो तो ऑप्शन टू आपका यहां पे क्रेक्ट टैंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है प्र दोस्तों की सापेचिता का सिधान यह किस ने दिया था तो देखे सापेचीता का जो सिधान तैना ये आइंस्टीन ने दिया था तो आइंस्टीन आपका यहाँ पर करेक्ट एंसर हो जाएगा नेक्स्ट कॉश्णा आपका यह दोस्तों कि भारतिय अंतरीच अनुसंधान संस्तान यानि इस रो जो है यह कहां पर इस्तित है तो देखे इस रो का जो फुल फो मुता है ना वो इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजिशन होता है जिसको हिंदी में भारतिय अंतरीच अनुसंधान संस्तान कहते हैं और इसका जो मुख्याले है वह आपका बैंगलोर में इस्तित है तो बैंगलोर आपका यहाँ पर करे बैंटक यहां को जो है नॉबल पूरुसकार कब मिला था तो दीके चैन्डर सेकर बेंटक रमन इसकार नोबल पूरुसकार 1930 में दिया गया था तो 1930 आपका यहां पे करेक्टर हो जाए गारा नेक्स्ट कुश्वाइब दुस्तों की परमानू के नाभी की खोड़ यह किस्स और इन्होंने परमानु के नाभी की खोज कब की थी तो 1911 इसवी में किये थे तो ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन जो कि आपको कमेंड बॉक्स में जवाब देना है किसी वैक्ति के मौलिक अधिकारों का जब उलंगन होता है तो वह किस के पास जा सकता है आपके उप्सन में भारत के राश्पदी के पास जा सकता है भारत के प्रदान मंतरी के पास जा सकता है या फिर उपरोगत कोई भी किसी के पास भी जो वो जा सकता है तो आपको जो इसका कमेंट में जरूर जबाब देना है मैं भी देखना चाहता हूँ कि आपकी तयारी जो वो कैसी चल रही है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगे तो